तेंद्वे और जंगली कुट्ते दोनों ही दुजेय शिकारी हैं लेकिन उनकी शिकार करने की शैली और सामाजिक संरचना में काफी अंतर है तेंद्वे अकेले शिकार करने वाले होते हैं जो अपनी छुब छुब कर शिकार करने की क्षमता और शक्ती के लिए जाने जाते हैं बिंगात लगाने की रणनीती पर भरोसा करते हैं अपने चद्म कोट का उप्योग करके परियावरण में घुल मिल जाते हैं, तेंद्वे अविश्वस निये रूप से मजबूत होते हैं और अपने इसे बड़े शिकार को भी मार, सबते हैं, अक्सर अपने शिकार को पेड़ों पर घसीट कर ले जाते हैं ताकि मेलड होने वा और धीरत शामिल होता है, जंगली कुट्ते अपनी सहन शक्ती के लिए जाने जाते हैं और लंबी दूरी तक शिकार का पीछा कर सकते हैं, बारी बारी से शिकार का नेत्रित्व करते हैं और अपने लक्षे को पूरी द्रिड़ता से ठका देते हैं, दोस्तों, आज इस पूर्वक्त शिकार का सफलता पूर्वक्त शिकार कर लेता है, तो असली चुनवती शुरू होती है, तेंद्वे को अपने शिकार को अफसरवादी जंगली कुट्टों से बचाना होता है, जो हमेशा भूजन चुराने के मके की तलाश में रहते हैं, अपनी ताकत और चप शिकारियों की पहुच से दूर रखती है, हाला कि शिकार को सुरक्षित स्थान पर पहुचाना आसान काम नहीं है, इसके लिए बहुत प्रयास और सतर्कता की आवशक्ता होती है क्योंकि जंगली कुट्टे लगातार काम करते हैं और जुन में काम करते हैं, ये जंगली कु शिकार को अपने कबजे में लेने का प्रयास करते हैं, जंगली कुट्टों की रणनीती में तेंद्वे को घेरना और अपनी संख्या का उप्योग करके उसे डराना और धमित करना शामिल है, जिससे उनकी सफलता की संभामना बढ़ जाती है, तेंद्वा, इस जो खिम से अ शामियाब हो जाएं, लेकिन तेंद्वा पहले से ही परियाप्त भूजन प्राप्त कर चुका है, जंगली कुट्टों से लगातार खत्रा तेंद्वा को हर समय सतर्क रहने और अपने शिकार की रक्षा के लिए तयार रहने के लिए मजबूर करता है, इस कठोर और प्रतिस बलकि अन्य शिकारियों को मात देने और उनसे आगे निकलने के बारे में भी हैं जो हमेशा हमला करने के अफसर की प्रतिक्षा में रहते हैं, भोजन के लिए यह अथक लड़ाई जंगल में इन उलेकनिये जानवरों की लच्ची लापन और अनुकूल नशीलता को उजाग करती है, खुले मैदान में एक तेन्दूआ चुपके से एक हिरन का पीछा करता है, अरमान सपेशी हमला करने के लिए सही मोके की तलाश में तना हुआ है अचानक तेजी से तेंदवा जपट्टा मारता है और हिरन को पकड़ लेता है उसे अपने पैरों पर खड़ा करने की कोशिश करता है जैसे ही शिकारी अपना भोजन लेने के लिए तयार होता है जंगली कुट्टों का एक जोंड जाड़ियों से निकलता है जो शोरगोल से खेजा चला आता है जंगली कुट्टे तेजी से तेंदवे को गेर देते हैं उनकी संख्या उन्हें बहुत ज्यादा फाइदा पहुँचाती है तेंदवे के भयंकर प्रतिरोद के बावजूद जुन्ध हिरन को पकड़ने में काम्याब हो जाता है उसे घसीरता हुआ ले जाता है और उसे खाने लगता है उनके शक्तिशाली जबड़े मांस को कीरते हैं और उनकी उनमाची के और गुराहटे हवा में भार जाती हैं कुछ ही देर बाद दो चालाक लकरबगधा ताजे शिकार की गंध से आकरशित होकर घटना स्थल पर पहुँचते हैं विसरहद पर धैरेप पूर्वक प्रतीक्षा करते हैं जंगी कुट्टों द्वारा अपना हिस्सा खाने तक का इंतजार करते हैं जब कुट्टे त्रिप और विचलित होकर अंतहा आगे बढ़ जाते हैं तो लकरबगधा अपना मुका भुना लेते हैं वेहरण के अवशेशों को चीन कर तेजी से और कुशलता से खाना शुरू कर देते हैं जंगल में ऐसे द्रिशे आम हैं जीवित रहने के संघर्ष से अकसर भोजन के लिए भयन कर प्रतिस परधा होती है जहां कोई भी शिकार तब तक सुरक्षित नहीं होता जब तक कि उसे पूरी तरह से खान लिया जाए यह कठोर वास्तविक्ता प्रकृती के नाजुक संतुलन को रेखांकित करती है जहां हर प्राणी को खाद्य श्रीन खला में अपना स्थान सुनिश्चित करने के लिए लगातार संघर्ष करना पड़ता है घने जंगल में एक जंगली कुता एक हिरन को खा रहा था जिसे उसने अभी अभी मारा था हवा में ताजे मांस की खुश्बू और जंगली कुत्ते के अपने भोजन को नोचने की आवाजें भरी हुई थी इस बीच पास में ही छिपकर घूम रहे एक तेंदुए ने जंगली कुत्ते को अकेला देख लिया तेंदुए अपने शिकार पर नजरें गड़ाये हुए साबधानी से उसके करी पहुँचा एक तेज शक्तिशाली चलांग में तेंदुए ने जंगली कुत्ते पर जपटा मारा जिससे बेग चौक गया और भागने पर मजबूर हो गया तेंदुए ने जल्दी से हिरन के शव को चीन लिया और उसे अपने जबडों में कसकर जपड लिया और अपने संतुलन और गति को बनाये रखने के लिए एक पैर को मुक्त रखते हुए तीन पैरों पर भाग गया जंगली कुता जिसके पास कुछ भी नहीं बचा था असायव होकर देखता रहा कि तेंदुए अपने कठिंग परिश्रम से कमाए गए भोजन के साथ घने जाडियों में गायब हो गया तेंदुए को देखते ही जंगली कुता अपने जुन को आवाज लगाता है वे दोनों मिलकर लगातार तेंदुए का पीछा करते हुए हरकत में आ जाते हैं हर बार जंगली कुते और उसके जुन को देकर तेंदुआ पैदल ही भाग जाता है शरंड लेने और छिपने की कोशिश करता है पीछा करने और भागने का यह द्रिश्य बार बार दोहराया गया है लेकिन कोई भी जानबर पीछे नहीं हटा जंगली कुते की देखने और सुनने की क्षमता इतनी तेज होती है कि वे तेंदुए को जल्दी से पहचान लेता है जुन्ड को आवाज देना एक सहज प्रतिक्रिया है जिससे एक एक इक रित रणमीतिक पीछा शुरू होता है जुन्ड का समन्वे और दिर्शंकल तेंदुए को ठका देने की उनकी संभावनाओं को बढ़ाता है जो अपने पीछा करने वालों से बचने के लिए गती और चुके पर मिर्भर करता है तेंदुए के लिए जंगली कुत्तों के जुन्ड की मौजूदगी एक लगातार खत्रा है एक शिकारी के रूप में अपनी चप पलता और कौशल के बावजूद तेंदुआ जंगली कुत्तों के सामुहिक प्रयास के सामने खुद को नुक्सान में पाता है फ्रतेक मुढ़ फेर में तेंदुए को अपने पैरों पर तेजी से चलना पड़ता है सुरक्षित छिपने की जिगे खोजने के लिए इलाके में आगे बढ़ना पड़ता है यह निरंतर बिल्ली और चुहे का खेल तेंदुए की सहन शक्ती और चाला की इक का परीक्षन करता है जंगली कुत्ते तेंदुए के भागने के प्रयासों से विचलित हुए बिना दिर्टा के साथ उनका पीछा करना जारी रखते हैं इन पीछा करने के दोरान उनकी समाजिक संद्वचना और टीम वर्क चमकते हैं जो एक जोन के रूप में उनकी ताकत को प्रदर्शित करते हैं जंगली कुत्ते की लची लपन और तेंदुए की चप पलता शिकारी और भगोडे के बीच एक गतिशील अंतर संबंद बनाती है जहां प्रतेख दूसरे को मान देने की कोशिश करता है पीछा करने की यह निरंतर श्रीन खला जंगली कुत्ते की एक दुर्जे यह जोंग शिकारी के रूप में भूमेका और तेंदुए की अपनी चुक्के और गती पर निर्भरता को उजागर करती है यह दोनों जानवरों द्वारा अपने प्राक्त्रतिक आवास में सामना की जाने वाली चुनावतियों की एक ज्वलन्त तस्वीर पेश करता है जंगली कुट्टे का अथक पीछा और तेंदुए का बार बार भागना जंगल की कठोर वास्तविकताओं को रेखांकित करता है जहां जीवित रहना अक्सर अपने विरोधियों के साथ अनुकूलन करने और उनसे आगे निकलने की क्षमता पर निर्भर करता है एक नाट के मुढ़ फेर में जंगली कुट्टों का एक समूह लगातार एक तेंदुए का पीछा करता है जुन समन्वित आक्रामक्ता के साथ आगे बढ़ता है भागने की कोशिश कर रहे तेंदुए को का अपता और नोचता है अपनी गती और चप पलता के बावजूद तेंदुए लगातार हमले का सामना करने में असमर्थ है कुटे उसे बार-बार काटते हैं जिससे वेह गंभीर रूप से घायल हो जाता है खून से लतपत और ठका हुआ तेंदुए शरन पाने के लिए संगर्ष करता है लेकिन जंगली कुटे अड़िक द्रिड संकल्प के साथ उसका पीछा करना जारी रखते हैं फ्रते काटने से तेंदुआ और भी कमजोर हो जाता है जो जंगली कुटों की कच्ची शक्ती और द्रिडता को दर्शाता है यह द्रिश्य जंगल में जीवित रहने की कठोर वास्तविकताओं की एक कठोर याद दिलाता है जंगल में तेंदुए और लकडबगे एक दूसरे के कठर प्रति द्वन्दुई हैं जो अक्सर भोजन और इलाके को लेकर आपस में भिर जाते हैं दोनों ही कुशल शिकारी हैं और उनकी अपनी अलग ताकत हैं तेंदुए चुपके और चप पलता पर भरोसा करते हैं जबकि लकडबगे अपनी सेहन शक्ती और शक्तिशाली जबढ़े का इस्तिमाल करते हैं जब उनके रास्ते एक दूसरे से मिलते हैं तो तनाव तेजी से बढ़ जाता है ये काम मुढफेर की शुरुआत तेंदुए द्वारा अपने शिकार को पकड़ने से होती है लेकिन लकडबगो के आने से उसकी सफलता बाधित हो जाती है ये अवसरवादी में लड़ होने अकसर जूंड में आते हैं अपनी संख्या का इस्तिमाल अकेले तेंदुए को ड़ाने के लिए करते हैं इसके बार उगति रोध शुरू हो जाता है जिसमें तेंदुआ दहारता है और अतिक्रमन करने वाले लकडबगों पर हमला करता है लकडबगे बिनारों के अपने प् खड़ा रहने का विकल्ब चुनता है तो भयंकर लडाई चर सकती है तेंदुआ अपने शिकार की रक्षा करते समय अपने पंजे और दाप चमपाता है लेकिन लकडबगों की द्रिड़ता अकसर रंग लाती है उनका लगातार दबाव तेंदुए को पीछे हटने पर जागर करती है जो अस्तित्व के लिए नेरंतर संगर्ष्ट से प्रेरित है फ्रतेक संगर्ष्ट जंगली जीवन की कठोर वास्तविकताओं का प्रमाण है जहां हर भोजन के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है और हर छेत्र की रक्षा करनी होती है दूसरे दिश्चे में एक तेंद्वा एक हिरन को मारने का बहादूरी भरा प्रयास करता है अपने शक्तिशाली जवड़े और पमजों से अपने भारी शिकार को फेर पर ले जाने का कोशिश करता है अपनी ताकत और द्रिड संकल्प के बावजूद तेंद्वा अंत्त अपने शिकार को कुर्समनवय के साथ आगे बढ़ते हैं ठके हुए तेंद्वे सिहरन को चीन लेते हैं तेंद्वा लकडबगों की कुर्ता और संख्या को देखकर सुरक्षित दूरी पर चला जाता है असाय होकर देखता है कि लकडबगे उसकी नहिनत से कमाए गए भोजन को कैसे चीन ले जब एक लकडबगा एक हिरन को नीचे गिरा देता है लकडबगे के शक्तिशाली जबड़े और अठक द्रिड़ता शिकार में सक्फल हो जाती है लेकिन संघर्ष समाप्त नहीं होता इस टक्रिया में हिरन के अवन्छित शरीर के अंग बाहर निकल आते हैं जिससे एक भया के लिए जाना जाने वाला तैंदुआ लकडबगे से शिकार चीनने का अवसर देखता है अचानत तेजी से वेह हिरन पर जटटता है शिकार पर कबजा करने के लिए लकडबगा अपनी मेहनत से कमाय गए भोजन को छोड़ने के लिए तयार नहीं है वेह अपने शिकार की जमकर रक्षा करता है। एक तनाव पूर्णग तिरोध शुरू होता है। प्रतेक शिकारी गुराता है और अपना प्रभुत्व प्रदर्शित करता है। हवा संघर्ष की आवाजों से भरी हुई है। एक लकरवगधा भी लड़ाई में शामिल हो गया और उसने भी और्थोग को निशाना बनाया। अचानक गुसपैट में लड़ाई की गतिशीलता को बदल दिया। लकरवगधा के हमले से विचले थोकर तेंदुए ने ख्रण भर के लिए और्थोग पर अपनी पकड़ खो जिससे तेंदुए और लकरवगधा एक दूसे से लड़ने के लिए पीछे रह गए। घने जंगल में एक तेंदुए और लकरवगधा के बीच भयंकर लड़ाई होती है। दोनों ही मांस के एक टुकड़े के लिए होड करते हैं। संगर्ष बहुत तीवर होता है जिसमें प्रतेक प्रतिद्वन्दुई अपनी ताकत और द्रिर संकल्प का प्रदर्शन करता है। अंत में तेंदुए जीत जाता है, मांस छीन लेता है और जाडियों में भाब जाता है। जंगल में इस तरह की जड़पे आम बात हैं, जहां तेंदुए और लकरवगधा लगाता प्रतिद्वार भोजन के लिए प्रतिस परधा करते हैं। तेंदुए अपनी फूर्तिली शक्ति के साथ अकसर पेड़ों पर चड़कर अपने शिकार को सुरक्षित करने की कोशिश करता है। हाला कि एक नाटकिये मोड में जब शिकार उसकी पकड़ से फिसल जाता है तो तेज तरार लकड़ बगा मौके का फायदा उठाता है। गिरे हुए इनाम को तेजी से पकरता है और भाग जाता है। ये मुढभेडे जानवरों के समराज्ये में वर्चस्व और जीविका के लिए अंतहीन संगर्ष को उजागर करती हैं। तेंदुआ और लकड़ बगा खुद को एक समान प्रतियोगिता में पाते हैं। इस बार एकमरेत जिब्रा के मांस के लिए उनके पमजे जिब्रा के शब को फार देते हैं। प्रतेक सबसे बड़ा हिस्सा लेने की कोशिश करता है। जब वे लड़ते हैं तो हवा में तनाव होता है जो जंगल में। जी एक लकरबगधा प्रकट होता है और अफसर का लाब उठाता है। यह सुवर पर हमला करता है जिससे अफरत अपरी और बढ़ जाती है। लकरबगधा के तीके पमजे सुवर की तवचा में गुश जाते हैं। और पहले से ही परिशान सुवर को खरोचते और फारते हैं। तेंदुआ, घुस पैट से प्रण भर के लिए विचलित हो जाता है और लकरबगधा को अपनी उपस्थिती का दावा करते हुए देखता है। उथल पुथल के बीच सुवर खुद को एक विकट स्थिती में पाता है। दो भयंकर लकरबगधा के बीच फसदाता है जिन मे से प्रतेक प्रभुत्व और अस्तित्व के लिए होड करता है। एक तेंदुआ अपने बच्चे के साथ अपने घुनसले के पास खेल-खेल में बाचीत कर रहा था तब ही एक गुस पैठिया लकरबगधा उनके इलाके में गुस आया। खत्रे को भामते हुए तेंदुए काई काफी समय तक जारी रही जिसमें दोनों जानवरों ने उलेक ये ताकत और द्रिड़ता का प्रदर्शन किया। आखिरका लकरबगधा विजी हुआ और उसने शिकार पर अपना कबजा कर लिया। जंगल में हमेशा घुमने वाला अथक लकरबगधा अकसर शिकार के द पेड़ने तेंद्वा लकरबगधे से अपना शिकार वापस लेने में काम्याव रहा। अपनी उलेकनिये चड़हा इक्षमता का प्रदर्शन करते हुए तेंद्वा तेजीस से शिकार के साथ एक पेड़ पर चड़ गया और लकरबगधे की पहुच से अपना भोजन सुर प्रकाश डालती है। जो शोर गुल और आसान भोजन की संभावना से आकरशित होता है। लकरबगधा अपने शिकार को पाने की उम्मीद में फसे हिरन पर हमला करता है। तेंद्वा और लकरबगधा एक तनाव पूनग तिरोध में शामिल हो जाते हैं। दोनों ही शिकार को सुरक्षित करने के दिये द्रिड संकल पित होते हैं। अराजकता के बीच हिरन मौके का फाइदा उठाता है। जीवित रहने की प्रवृती से प्रेरे तूर्जा के विस्पोड के साथ वेह गड़े से बाहर निकलता है और भाग जाता है। फिरन के अचानक भागने से तेंदुआ और लकरबधा चौक जाते हैं और देखते हैं कि उनका भुजन जोन की सुरक्षा में गायब हो जाता है। एक भयंकर लड़ाई में एक तेंदुआ एक जंगली शुगर को पकड़ने और मारने का प्रयास करता है लेकिन यह लचीला प्राणी आसानी से वश में नहीं आता है। संगर्ष तब और बढ़ जाता है जब जंगली शुगर शिकारी के घातक पमजह से बचते हुए वापस लड़ता है। अचानक एक लकरबधा लड़ाई में शामिल हो जाता है जिस त्रिस्तिती और जटिल हो जाती है। अपने शक्तिशाली जबडों से लकडबधा जंगली शुगर को नोचना शुरू कर देता है जिससे अरजरता और नरसनहार का एक भयानक द्रिश्य बनता है। तीनों जानवर एक क्रू टकराव में फस जाते हैं। प्रतेक निर्मन जंगल में अस्तित्व के लिए लड़ता है। घने जंगल में एक तेन्दुए और एक लकडबधा के बीच भयंकर लड़ाई होती है। दोनों ही मांस के एक तुकड़े के लिए होड करते हैं। संगर्ष बहुत तीवर होता है जिसमें प्रतेक प्रतिद्वन्दुई अपनी ताकत और द्रिर संकल्प का प्रदर्शन कर अंत में तेन्दुआ जीत जाता है, मांस छीन लेता है और जाड़ियों में भाग जाता है। जंगल में इस तरह की जड़पे आम बात हैं जहां तेन्दुआ और लकडबधा लगातार भोजन के लिए प्रतिसपरधा करते हैं। एक तेन्दुआ जाड़ियों से निकलता है जिसने अभी अभी एक लकडबधा को मारा है। वह सड़ग के किनारे की ओर बढ़ता है। लकडबधे का बेजान शरीर उसके शक्ति शाली जवड़ों से लटकाहा होता है। एक तेज चाल से तेन्दुआ अपने शिकार को एक पेर के नीचे रखता है और खाना शुरू कर देता है। यह द्रिशे आकर्शक और ढरावनाद दोनों है। तेन्दुए की कच्ची शक्ति और शानपूरी तरह से फ्रदर्शित होती है। फ्रते काटने पर उसकी मान सपेशिया फड़ती है। प्रकृती की करूर सुमदर्ता से स्तब्द दर्शक चुपचाप देखते रहते हैं। उनकी आखें विस्मयव और भय से चोड़ी हो जाती है। जंगल में अस्तित्व की लड़ाई भयंकर होती है। खास और पर तेन्दुएं और लकडबगों के बीच जो अकसर भोजन के लिए भिड़ जाते हैं। दोनों ही शिकारी अपने आप्प में बहुत श चुपके पर निर्भर करता है, जबकि लकडबगा अपनी ताकत और धीरज से उसका मुकाबला करता है। उनके बीच मुठ भेड़ें बहुत ही तीव्र होती हैं, जिसमें गुराहार, जपटा और प्रभुत्व के लिए होड करने वाले दोशीर शिकारियों की कच्ची शक शामिल होती है। एक अन्य नाट के द्रिशे में तेंदुआ बंदरों के एक समूह को निशाना बना कर अपनी चालागी का प्रदर्शन करता है। अपने सामाने चुपके द्रिष्टिकों के विपरीत इस बार तेंदुआ अधिकरण नीतिक करीका अपनाता है। वह घात ल आता है और बंदरों को छेपे हुए जाल की ओर ले जाता है। बंदरों में घबराड पैल जाती है क्योंकि वे खुद को फसा हुआ पाते हैं। उनकी सामा निर्चा पलता और इत्वरित प्रतिक रियाएं उन्हें तेंदुए के चतुर जाल से बचाने में असमर्थ हैं। बुद्ध मता और शिकार कोशल का यह प्रदर्शन तेंदुए की अनुकूल नशीलता और अपने भोजन को सुरक्षित रखने में संसाद नशीलता को उजागर करता है। जंगल अस्तित्व का एक रंगमंच है जहां प्रतेक जानवर को भोजन और प्रभुत्व की अथक खोज में आगे रहने के लिए लगातार विक्सित होना चाहिए और अपनी रणनीतियों को अनुकूलित करना चाहिए। एक तेंदुआ जाडियों में चिपा हुआ है और खुले मैदान में घुम रहें एक अंजान सी आर पर हमला करने की योजना बना रहा है। सी आर आसन खत्रे से अंजान अपनी चाल जारी रखता है। तेंदुआ तेजी से अपने चिपने की जिगें से बाहर निकलता है और सोच समझ कर हमला करता है। एक पल में शिकारी सी आर को पकड़ लेता है और अपनी शिकार करने की क्षमता का प्रदर्शन करता है। दूसरे द्रिशे में एक तेंदुआ चुपचाप घुमता है और खुले मैदान में चर रहे हिरनों और बंदरों के जुन पर नजर रखता है। निपुंता से चुपके से तेंदुआ करीब आता है। उसकी मान से पेशिया तनी हुई होती हैं और उसकी आखें अपने लक्षे पर टिक की होती है। तेजी और सटीकता के साथ वे हिरन पर जटटता है लेकिन उसे यह देखकर हैरानी होती है कि शिकार भागने में सपल हो जाता है। तेंदुए के चेहरे पर निराशा जलगती है क्यूंकि उसे एह सास होता है कि अवसर हाथ से निकल गया है। निराश होकर वह कुछ क्षण के लिए रुखता है और आखरी बार दिर्शे का निरीक्षण करता है। अब खत्रे के प्रती सतर खेरन और बंदर आसपास के पेडों की सुरक्षा में तिप्तर बितर हो जाते हैं। एक अंतिम शांत नजर के साथ तेंदुआ मूडता है और चुपचाब वापस छाया में चला जाता है। हमेशा की तरह अपने अगले मौके की तलाश में एक मायावी शिकारी की तरह है। खुले मैदान में एक भैस और उसका बच्चरा खड़े थे जो स्पष्ट रूप से भयावित थे। अचानक जाडियों से एक तेंदुआ उछल कर आया और बच्चरे को निशाना बनाया। एक सासी कारे करते हुए माभैस ने अपने बच्चे की रक्षा करते हुए तेंदुए पर हमला किया। उसके तेज और द्रिड हमले ने शिकारी को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया, जिससे उसके बच्चे की सुरक्षा सुनिश्चित हो गई। दूसरे दिश्चे में एक तेंदुआ सरग के बीच में भैंसों के एक समू के बच्चडे पर घात लगाता है। तेंदुए का अचानक हमला भयंकर होता है, लेकिन भैंसों का जोन जल्दी ही वापस आ जाता है। असाधारन एकता और उद्रिड संकल्प दिखाते हुए भैंसें बच्चडे को बचाने के लिए जवाबी हमला करती है। शक्ती शाली भैंसों द्वारा तेंदुए पर लगातार हमला करने सिस्थिती तेजी से बदल जाती है। शिकारिक पोई हिसास होता है कि वे पराजे तो हो चुका है। इसलिए वे भागने की कोशिश करता है लेकिन भैंसों के अधिक हमले का सामना करता है। एक बार आक्रामक रहा तेंदुआ अब दर से अभिभूत है और क्रूर हमले से बचने के लिए एक पेड से एक शाखा को पकड़ कर वे पास के एक पेड पर चड़ जाता है। करना कोई आसान काम नहीं है। जैसे ही तेंदुआ पास आता है। साही को खत्रा महसूस होता है और वे अपने काटों को ऊपर उठाता है। बिना किसी डर के तेंदुआ आगे बढ़ता है। लेकिन साही अपने काटों को ढाल की तरह इस्तिमाल करते हुए घूम जाता है। तेंदुआ साही पर जपटा मारता है, लेकिन अपने शिकार को पकड़ने के बढ़ाये, उसके पमजे और चेहरे में कई नुकीले काटों को घुसा देता है, दर्द तुरंत और तीवर होता है, जिससे तेंदुआ पीछे हट जाता है, अपनी ताकत और चपलता के बावजू यह मुढ़ फेर शिकारी के लिए एक अठोर सब्बक है, सभी शिकार आसान लक्षे नहीं होते, साही के घा तक, काटे एक प्रभावी निवारक साबित होते हैं, जिससे वेह बिना किसी नुकसान के बच निकलता है, जबकि तेंदुआ घायल होकर तथा समझदार होकर हाला कि, शेर अपना संतुलन बनाए रखने के लिए संघर्ष करता है और अंतह अपने शिकार तक पहुचने में असफल रहता है, हताश और निराश होकर शेर पेड़ से नीचे उतर जाता है, जिससे तेंदुआ कुछ समय के लिए सुरक्षित रहता है, लेकिन नीचे के ख विभिन चुनवतियों और शिकारियों का सामना करने में सक्षम बनाते हैं, जिससे विभिन वातावरणों में इसका अस्तित्व सुनिश्चित होता है, तेंदुए की सबसे उलेकनिये विशेशताओं में से एक इसकी असाधारण चुपके है, तेंदुए चलावरण के उस गंद और सुनने की तीवर इंद्रिया सबसे चुनवति पून परिस्थितियों में भी शिकार का पता लगाने और उसका पीछा करने की उनकी क्षमता को और बढ़ाती हैं, तेंदुए असाधारण समस्या समाधान, क्षमताओं का प्रदर्शन करते हैं, अक्सर शिकार और स पलता का उप्योग चुपचाप और तेजी से आगे बढ़ने के लिए करते हैं, कम से कमशोर के साथ अपने लक्षके करी पहुचते हैं, खुले सवाना में वे भूजन प्राप्त करने के लिए अपनी गती और शक्तिशाली चलांग पर नर्भर करते हैं, ये बड़ी बिलि और शेर जैसे मेला ढोने वालों से बचाया जा सके, यह वरिक्ष ये ख्रमता न केवल उनके भूजन की सुरक्षा करती है, बल्कि अपने आसपास के वातावरन का, निरीक्षन करने और संभावित खत्रे का पता लगाने के लिए एक रणनीतिक सुविधा जनक स्थान भी प्रदान करती है, जब आत्म रक्षा की बात आती है, तो तेंद्वे दुर्ग जहे प्रतिद्वंद्वी होते हैं, उनकी मानसल बनावट, तीखे पमजे और शक्तिशाली जब अड़े उन्हें सक्षम लड़ाकू बनाते हैं, भेचा पलता और खुर्ता के सर्यूजन के मा जैसे बड़े शिकारियों का सामना कर सकते हैं, तक्राव में तेंद्वे सटीक और शक्तिशाली जवाबी हमले करते हुए सीधेत, हमलों से बचने के लिए अपनी त्वरित सजगता और चपलता का उप्योग करते हैं, शारीरिक कोशल और सामरिक बुद्धिमत्ता का यह सर युजन अक्सर सबसे द्रविरोधियों को भी रोग देता है, तेंद्वे एक आंतप्रिय प्राणी होते हैं, जो उनकी स्वतंत्रता और आत्मनर्भरता को और भी रेखांकित करता है, वे ऐसे च्छेत्र स्थापित करते हैं और उनकी रक्षा करते हैं जो उन्हें प्रती विशेश रूप से सुरक्षात्मक होती हैं, उन्हें छोटी उम्र से ही आवश्यक जीवित रहने के कौशल सिखाती हैं, अपने एक आंतप्रिय स्वभाव के बावजूद तेंद्वे अत्यधिक अनुकूलनिय होते हैं और घने जंगलों और घास के मैदानों से ले परित्यक्त इमारतों और पुलों का उप्योग करते हुए देखा गया है, जो उनके लाब के लिए नए बातावरण का दोहन करने की उनकी क्षमता को दर्शाता है, निशकर्ष में तेंद्वे की बुध्धमत्ता, चपलता और ताकत का सयोजन इसे जंगल में सबसे सक्षम और लचीला शिकारियों में से एक बनाता है, अलग-अलग बातावरण में खुद को ढालने की इसकी ख्रमता, इसकी चालाक शिकारण नीतियों और दुर्गजे आत्मरक्षा तकनीकों के साथ मिलकर, कई तरह के खत्रों के खिलाव इसके अस्तित्व को सुनिश्चित करती ह तेंद्वे के उलेखनिये कौशल और संसादन शीलता प्राक्षतिक दुनिया की जटलता और सुन्दर्ता को उजागर करते हुए लोगों को मोहित और प्रशंसा के लिए प्रेरित करती रहती है दोस्तों हमें बिस्वाश है कि ये भीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो सब्ट्राइब और लाइक करें ताकि हमको मोटिवेट मिले अगले भीडियो में इससे अच्छे टॉपिक लेकर फिर से जरूर मिलेंगे दोस्तों तब तक के लिए आप अच्छा से और सही सला मत से रहे थैंक यू